SOF के olympiads तो आजकल ऑलमोस्ट सारे बच्चे ही प्रिपेयर कर रहे होते हैं जो भी सीरियस होते हैं अपने पढ़ाई के लिए। एंड उसमें आजकल मोस्ट फेमस बुक्स जो चल रही है वो है MTG, एंड जो लेटेस्ट मार्केट में बुक्स आई है जिससे बच्चे सब टॉप कर रहे हैं वो है ओसवाल। इन दोनों के बुक्स का आज हम कंप्लीट कंपैरिजन करने वाले हैं। सारे पॉइंटर्स मैं आपको दोनों बुक्स के कंपेयर करके बता रहा हूँ एंड दोनों को हम साइमल्टेनियसली देख रहे होंगे और समझ रहे होंगे कि आपके लिए बेस्ट बुक कौन सी रहेगी। तो अभी जो सबसे फेमस olympiad है मैथ्स और साइंस, वही उन दोनों में से ही हम एक मैथ्स की दोनों की एक एक बुक लेके जस्ट कंपेयर करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो अगर हम बात करें तो आपके MTG में भी सारे चैप्टर्स दिए होते हैं एंड ओसवाल में भी सारे चैप्टर्स दिए होते हैं, so that is not an issue. अब अगर हम चैप्टर को देखें तो MTG में आपके दिए होते हैं around thirty questions from each chapter and her pattern के क्वेश्चंस आपको दिए होते हैं। वहीं पे अगर हम ओसवाल को देखें तो ओसवाल में आपको सबसे पहले दी होती है इन्होंने उस चैप्टर की कंप्लीट थ्योरी, जो कि MTG में मुझे मिसिंग लगी और है भी। एंड उसमें फिर आपको थ्योरी के साथ साथ दिए होते हैं माइंड मैप्स, जो कि आपको उस चैप्टर को ग्रास्प करने में बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं। एंड then आपको उसके टॉपिक वाइज थ्योरी के साथ साथ फॉर्मुलाज भी दिए होते हैं कंप्लीट, जो ये शॉर्ट ट्रिक्स आप यूज कर सकते हैं चैप्टर में वो भी दी होती है। एंड then आपके सारे टॉपिक वाइज, अ, कवर करने के बाद इन्होंने दिए होते हैं कुछ अमेजिंग फैक्ट्स जो कि आपको as a factual based questions भी पेपर में पूछे जा सकते हैं। निमोनिक्स जो कि one of the most important चीज है, क्योंकि ये जो है आपको डिफिकल्ट चीजों को भी याद रखने में ईजी रख रहा होगा। एंड then आता है आपका did you know. Did you know जो है जस्ट एक फन बेस्ड आपको कुछ फैक्ट्स बताते हैं कि जो आप ध्यान रख सकते हैं, बच्चे भी जस्ट इंजॉय करते हैं पढ़ते हुए। एंड then जो कि बेस्ट चीज आती है MTG में आपको थर्टी क्वेश्चंस ऐसे ही दिए होते हैं जस्ट फॉर प्रैक्टिस, जबकि ओसवाल ने जो है उसी प्रैक्टिस को ही कहा कि हम उसको भी यूजफुल बनाते हैं। इन्होंने जो है सारे आपके प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी जो है वो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को इंटीग्रेट कर दिया है। तो आप सारे क्वेश्चंस वही कर रहे हैं जो कि आपको पता है कि ये क्वेश्चंस पहले पेपर में आए हुए हैं, इस तरीके के क्वेश्चंस olympiad पूछता है। एंड आगे भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इसी तरीके के क्वेश्चंस ही आपके पास आ रहे होंगे। एंड MTG जो है आपका ओनली लेवल वन कवर अप करता है, जबकि ओसवाल जो है लेवल वन और लेवल टू दोनों कवर अप करता है। तो जो बच्चे ऑलरेडी स्टडीज को लेके सीरियस है एंड अगर आप चाहते हैं कि आपका भी जो चाइल्ड है, अगर आप पेरेंट्स देख रहे हैं, तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपका बच्चा एग्जैक्टली कर पाए, तो ओसवाल जो आपका level one and level two olympiads दोनों की तैयारी करवाते हैं। एंड लेवल टू तक के इन्होंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस दिए होते हैं आपको सारे, तो आप देख सकते हैं इन्होंने बहुत ज्यादा डिटेल में काम किया होता है। एंड अगर आप सॉल्यूशंस की बात करें तो आप ये देख सकते हैं ओसवाल के सॉल्यूशंस, जिसमें आपको पूरा कंप्लीट कंप्लीट एक्सप्लेनेशन मिल रहा होता है एक एक स्टेप का पूरे क्वेश्चन का। एंड इतने ज्यादा डिटेल्ड सॉल्यूशंस आपको शायद ही किसी और बुक में मिल सकते हैं।
जबकि MTG में मुझे ये थोड़ी सी कमी लगी, हल्का सा डिसएडवांटेज रहता है, क्योंकि MTG के केस में अगर आप देखते हैं तो ज़्यादातर क्वेश्चन के आपको सॉल्यूशन मिल तो जाते हैं, लेकिन बिल्कुल ही वन वन लाइनर सॉल्यूशंस मिलते हैं, बहुत ही ज़्यादा डिटेल में नहीं रहते हैं। तो ओसवाल उन बच्चों के लिए बेटर हो जाते हैं। मान लीजिए अगर आप घर पे सेल्फ स्टडी कर रहे हैं olympiads के लिए और अगर आप एक्सटर्नल कोचिंग नहीं जा रहे हैं या फिर अगर आपने अपना होम ट्यूटर नहीं रखा हुआ है, तो उस केस में भी ओसवाल से जो आप ए टू जेड पूरा बच्चा खुद से भी समझ सकते हैं सॉल्यूशंस के थ्रू, जबकि जबकि MTG में ये पॉसिबिलिटी नहीं रहती। प्राइसिंग की बात की जाए तो MTG की बुक इज अराउंड हंड्रेड रुपीज, क्योंकि आप देख सकते हैं अराउंड जस्ट ट्वेंटी थर्टी पेजेस की बुक रहती है, बिल्कुल छोटी सी पतली सी। जबकि ओसवाल इतना ज्यादा चीजें ऑफर करती है तो इसकी प्राइसिंग अराउंड फोर हंड्रेड रहती है, लेकिन उसमें भी एक कैच है, आप इसे बहुत ही ज्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पे खरीद सकते हैं, क्योंकि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए लिंक से हमारे व्यूअर्स के लिए स्पेशल डिस्काउंटेड प्राइस चल रहा है। तो ये बुक मैं प्रेफर करूंगा, अगर आप लेना चाहे olympiads की तो लास्ट मोमेंट के लिए MTG भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास टाइम है और अगर आप olympiads के लिए जेन्युइनली सीरियसली तैयारी करना चाहते हैं और लेवल टू के आगे भी क्रैक करना चाहते हैं, लेवल वन लेवल टू, तो फिर आपको जेन्युइनली ओसवाल लेनी चाहिए, क्योंकि ये जो है आपका पूरा कंप्लीट रखती है, थ्योरी भी आपको olympiads लेवल के प्रोवाइड होती है, क्वेश्चंस भी उसी लेवल के एग्जैक्टली होते हैं and all are previous year questions. तो ये कुछ एडवांटेजेस मुझे ज़रूर लगे, मैंने सोचा आपको भी बता दूं ताकि आप भी अपना बेस्ट डिसीजन बना पाए। एंड होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। और कौन कौन से आपको टॉपिक्स पे वीडियो चाहिए आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, हम जल्द से जल्द आपके लिए लाने की कोशिश करेंगे। बाकी बनेगा हमारे चैनल पे, वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि olympiad रिलेटेड बुक्स रिव्यूज और टिप्स हम आपको देते रहते हैं। बाकी हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।